Hello friends, welcome UPSC preparation only channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, 67 बीपीएससी के री एग्जाम के डेट को लेकर अभी भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन बरकरार है। आप लोग बार बार क्वेश्चन भी पूछ रहे हैं और एक ऊहापोह की स्थिति है कि डेट क्या हो सकता है। बार बार जो एक कन्फ्यूजन होता है, तो अभी तक का जो भी लेटेस्ट अपडेट है वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि वर्तमान में आयोग के अंदर क्या चल रहा है और किस तरह का सिचुएशन दिख रहा है, एग्जाम का डेट कब आपका हो सकता है। तो देखिए, आप लोगों को बीपीएससी की तरफ से एक संभावित मंथ बता दिया गया है कि अगस्त के लास्ट मंथ वीक सब में आपका एग्ज़ाम हो सकता है कि हो जाए। आ, लेकिन समस्या यही है कि बहुत सारा कन्फ्यूजन है कि एग्ज़ाम का एटलीस्ट एग्जैक्ट डेट क्या हो सकता है, या फिर बाढ़ वगैरह के सिचुएशन की भी जो बातें चल रही है तो उन सब का क्या इम्पैक्ट एग्ज़ाम के डेट पर पड़ेगा। तो देखिए, होता क्या है कि बीपीएससी के तरफ से या किसी भी आयोग के तरफ से जो सेंटर सेंटर अलॉट करने का जो एक प्रोसेस होता है, सेंटर को खोजना या फिर एडमिट कार्ड वगैरह का जो प्रोसेस होता है, वो कम से कम डेढ़ से दो महीने के आसपास का ये प्रोसेस होता है। तो अभी हाल फिलहाल में आपको ये खबर मिली भी होगी कि बीपीएससी की तरफ से जो है आ, सभी अड़तीस ज़िलों के डीएम को चिट्ठी लिखकर जो है सेंटर के विषय में जानकारी मांगी गई है कि उनके ज़िलों में कहाँ कहाँ सेंटर दिया जा सकता है। तो ये एग्जैक्टली एक से डेढ़ महीने पहले का ये प्रोसेस होता है, लगभग डेढ़ महीने के आसपास का प्रोसेस। तो बीपीएससी की तरफ से बिल्कुल सही समय पर अगर बीपीएससी को अगस्त के लास्ट वीक में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने का मन होगा, इरादा होगा या उसकी इस तरह की स्थिति होगी, तो अभी ही वो बिल्कुल परफेक्ट टाइम है जब सेंटर के विषय में जानकारी मांगी जाए। और ऐसा बीपीएससी कर रहा है। तो बीपीएससी को देखते हुए और जो इसकी तैयारी जिस तरह से अभी अंदर से कुछ खबरें आ रही है कि जिस तरीके से बीपीएससी हर काम को एक सिस्टमेटिक वे में कर रहा है, उस हिसाब से यही लग रहा है कि अगस्त के लास्ट सब में आपका एग्ज़ाम हो जाए। तो मेरे को नहीं लग रहा है कि बीपीएससी की तरफ से कोई समस्या होगी। संभवतः आप ये मान कर चलिए कि 28 अगस्त का जो डेट है, ये हर जगह बताया जा रहा है कि 28 अगस्त के आसपास जो है आपका डेट पड़ने की संभावना है। 28 अगस्त को संडे भी है, लेकिन आपको पता है कि बीपीएससी को अगर समस्या होगी संडे को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने में, तो वो आगे पीछे आपका डेट ज़रूरी नहीं कि संडे को ही हो, किसी भी डेट को वो किसी भी दिन फिक्स कर सकता है। लेकिन फ़िलहाल मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगस्त के लास्ट सब में आपका एग्ज़ाम बहुत हद तक संभावना है कि बीपीएससी के द्वारा ले ही लिया जाएगा 28 अगस्त को। लेकिन यहाँ पर एक बाढ़ वाली समस्या जो है वही एकमात्र ऐसी समस्या है जिससे आपके एग्ज़ाम के टलने की संभावना थोड़ी बहुत हो सकती है। आ, उस समय बाढ़ अपने पीक पर होगा, बहुत सारा सेंटर जो है वो आ, दिक्कत में चल रहा होगा, हो सकता है वहाँ पर कम्युनिकेशन का, ट्रांसपोर्टेशन का बहुत ज़्यादा समस्या हो, या फिर कुछ सेंटर ऐसा भी होता है जो डूब भी जाता है। आपको पता होगा बहुत सारा स्टूडेंट्स है, हर एक को सही तरीके से मैनेज करना, एग्जाम कंडक्ट करवा लेना और सही तरीके से एग्जाम कंडक्ट करवाना जहाँ पर चीटिंग वगैरह की गुंजाइश ना हो, दोनों बिल्कुल दो चीज़ है। तो बीपीएससी आयोग बिल्कुल ऐसा नहीं चाहेगा कि इस बार भी वैसी ही कोई गड़बड़ी हो और इससे फिर से एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने की नौबत आए या नाम ख़राब हो, बहुत ज़्यादा बदनामी भी होती है। लेकिन मैं फिर भी बता रहा हूँ कि बीपीएससी बहुत ज़्यादा मुस्तैद है अपने इस बार के एग्ज़ाम को लेकर।
मेरे को नहीं लग रहा है ज़रा भी कहीं से भी किसी तरह की आपकी इस बार किसी भी एग्ज़ाम में कोई गड़बड़ी की गुंजाइश आपकी बचेगी। तो पुख्ता इंतजाम किया जाएगा। और मैं जैसा कि आपको बताया कि बीपीएससी आयोग यही चाहेगा कि 28 अगस्त को आपका एग्ज़ाम हो ही जाए, और आपको पता है कि बीपीएससी जो चाह लेती है वो कर लेता है, बाद में बेशक जो भी हो। दो से तीन साल पहले का आपको बीपीएससी का पैटर्न पता होगा, पूरा बिहार बाढ़ में डूबा हुआ था, इसके बाद भी पूरा पटना डूबा हुआ था, फिर भी आपका एग्ज़ाम अपने टाइम पर ही हो गया। तो बहुत हद तक संभावना है कि आपका एग्ज़ाम 28 अगस्त के ही आसपास हो जाए। आप मानकर चलिए 28 अगस्त को ही आप अपना डेट फिक्स मानकर चलिए, इससे थोड़ा पहले भी हो सकता है हो जाए, इससे थोड़ा बाद में भी हो सकता है, लेकिन कितना भी बुरे से बुरे वर्स्ट कंडीशन में भी आप ये मानकर चलिए कि अगर ये टलता भी है तो मुश्किल से एक सप्ताह दस दिन आपका आगे बढ़ेगा। यानी कि अगर ये सितंबर भी जाएगा तो सितंबर के फर्स्ट वीक दस सितंबर सबके आसपास एग्जाम आपका हो जाएगा। मैं तब बता रहा हूँ जब वर्स्ट कंडीशन होगा। इसके अगर सब चीज़ सही रहा, कोई इस तरह की समस्या नहीं होगी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने में, अगर बाढ़ वाली कोई इशू नहीं आई तो आपका एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट अट्ठाईस अगस्त को ही होना है। तो आप लोगों को बिल्कुल किसी गलतफहमी में नहीं रहना है, बाढ़ वाढ़ का अपने दिमाग में कोई ख्याल नहीं लाना है, ना कोई और ऐसी कोई समस्या दिख रही है, हर चीज़ बिल्कुल फिक्स्ड है। आपका एग्ज़ाम अगस्त के लास्ट में होने की संभावना बहुत हद तक है। तो आप लोगों को बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। मुश्किल से 40-45 दिन के आसपास का आपके पास समय बचा हुआ है, यही मानकर आप काम कीजिए। 40 दिन यूँ निकल जाएगा। अगर 40 दिन में एक सप्ताह और भी ऐड कर दिया जाए, अगर डेट बढ़ता है तो भी कोई ख़ास आपको फ़ायदा इससे नहीं होने वाला है, क्योंकि आप इधर इतना जश्न मनाने में एक सप्ताह ऐसे ही निकाल देंगे कि आपको वो सात दिन बढ़ने का कोई ख़ास फ़ायदा नहीं मिलेगा। और ये भी बात है कि कितना एग्ज़ाम को टलवाएंगे, टलते टलते तो ये अक्टूबर नवंबर दिसंबर से लेके अभी ये अब अगला अक्टूबर आ गया, तो एक साल तो ये टल ही गया है ऐसे एग्ज़ाम। अब एग्ज़ाम को हो जाने दीजिए, मतलब जो ये सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम थोड़ा सा और आगे बढ़ जाए तो उन सब के लिए मैं ये बता रहा हूँ कि अब एग्ज़ाम को हो जाने दीजिए। अगर आपका अभी भी काम नहीं हो पा रहा है तो आप सिक्सटी एट्थ बीपीएससी के लिए अच्छे से प्रिपेयर खुद को कीजिए। लेकिन ऐसा नहीं दिख रहा है कि ये एग्ज़ाम आपका टलेगा, बीपीएससी के लिए ये गले की हड्डी बन गई है। तो बेहतर यही होगा कि आप लोग भी मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाएं कि 28 अगस्त को आपका एग्जाम हो रहा है, या इससे दो तीन दिन चार दिन पहले भी हो सकता है। आप 20 अगस्त के बाद कभी भी आप संभावना मानिए कि आपका एग्ज़ाम हो जाए। तो बेहतर यही हो कि आप लोगों को गलतफहमी से बाहर निकलना है, कन्फ्यूजन को दूर कीजिए। अपना एग्ज़ाम आपका अगस्त के लास्ट के हिसाब से तैयारी कीजिए, जो भी कमी है उसको दूर कीजिए, टेस्ट सीरीज वगैरह लगाइए और रिवीजन वगैरह अपने पीक पर जो कर सकते हैं आप वो कीजिए। जो सब कमी आपका पिछली बार एग्ज़ाम में रह गया था उसको इस बार दूर कीजिए, बस इतना ही कहा जा सकता है। एग्ज़ाम को लेकर कोई कन्फ्यूजन नहीं है, अगस्त के लास्ट में आपका हो जाएगा। बहुत ही अगर वर्स्ट कंडीशन हुआ तो एक सप्ताह दस दिन और आपका टलेगा, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं। तो चलिए आप लोग कन्फ्यूजन दूर करके बस पढ़ाई पे फोकस कीजिए। एग्ज़ाम उग्ज़ाम जो होना होगा वो अपने टाइम पर ही हो जाएगा अगस्त के लास्ट में। तो ठीक है, उम्मीद करता हूँ जो मैं बताना चाहा आप समझ गए होंगे और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।